पचास करोड़ का राज मैं तुम लोगों को बताना चाहता हूँ। सालों को फूटी कौड़ी नहीं दूंगा।
उस रेस का सिकंदर।
Dhamaal 4 का आइडिया सफल हो गया है। अजय देवगन कहानी सुनने के लिए पूरी तरह तैयार हैं क्योंकि निर्देशक इंद्र कुमार पहले से ही शूटिंग शेड्यूल की योजना बना रहे हैं। सभी डाइट अंदर। हालिया रिपोर्टों के अनुसार ऐसा लगता है कि Dhamaal 4 जल्द ही फ्लो पर आने वाला है, लेकिन क्या अजय देवगन इंद्र कुमार के साथ बोर्ड पर हैं? पढ़ना। बॉलीवुड ने कुछ प्रमुख हिट कॉमेडी ड्रामा दिए हैं जिनमें हेरा फेरी, welcome, धमाल, हाउसफुल आदि शामिल हैं। हालिया रिपोर्टों के अनुसार ऐसा लगता है कि इंद्र कुमार धमाल फ्रेंचाइजी की चौथी किस्त के लिए एक नए विचार के साथ आने की योजना बना रहे हैं और हम ये जानने के लिए उत्सुक हैं कि क्या अजय देवगन बोर्ड में होंगे या नहीं। जानकारी पाने के लिए पढ़ते रहें। धमाल, डबल धमाल और total dhamaal जैसी फिल्मों के साथ धमाल सबसे सफल फ्रेंचाइजी में से एक है। चौथी किस्त प्रशंसकों को इसका दीवाना बना देगी। अनजान लोगों के लिए श्रृंखला की तीसरी फिल्म सबसे बड़ी हिट थी, जिसने बॉक्स ऑफिस पर 150 करोड़ से अधिक की कमाई की। अब ई टाइम्स के अनुसार इंद्र कुमार ने पहले ही धमाल की चौथी किस्त का विचार कर लिया है और वह फिल्म में अजय देवगन को शामिल करने के लिए बहुत उत्सुक हैं। यही वजह है कि वह और उनकी टीम अजय को कहानी सौंपने और उनकी तारीखें मांगने से पहले स्क्रिप्ट पर आखिरी फिनिशर टच पर काम कर रहे हैं। इस रिपोर्ट की माने तो इंद्र कुमार निर्देशित Dhamaal 4 इस साल के अंत तक या अगले साल की शुरुआत में फ्लो पर आ जाएगी। ईशा, मस्ती, total dhamaal और thank God के बाद यह अजय देवगन और इंद्र कुमार का चौथा सहयोग होगा। जो लोग नहीं जानते उन्हें बता दें कि ओजी धमाल फिल्म 2007 में संजय दत्त, रितेश देशमुख, Arshad Warsi, Javed Jaffrey और आशीष चौधरी थे, जहां डबल धमाल 2011 में कंगना रनौत और मल्लिका शेरावत को जोड़ा गया था। वहीं total dhamaal 2019 में अनिल कपूर और माधुरी दीक्षित को देखा गया था। अजय देवगन आखिरी बार तब्बू के साथ फिल्म भोला में नजर आए थे, जिसे दर्शकों से काफी सकारात्मक प्रतिक्रिया मिल रही है। और अब अगर अजय देवगन एक बार फिर इंद्र कुमार की धमाल दुनिया में शामिल होते हैं तो प्रशंसक पागल हो जाएंगे।